ग्लामरिस दिखना भला कौन नहीं चाहता खास कर फिल्म इंडस्ट्री में तो ग्लामरिस और टिप टॉप दिखना ही सबसे बड़ी शर्थ होती है बॉलिवुड में ऐसे कई स्टार्स हैं जिन्होंने सुन्दर दिखने के लिए प्लास्टिक सरजरी का सहारा लिया है जब के इस लिस्ट में स्टार किट्स भी शामिल हुए हैं लेकिन अगर आप सोचते हैं कि सिर्फ एक्ट्रसेस ही ऐसा करवाती हैं तो आप गलत हैं कई मेल स्टार्स ने भी सुन्दर दिखने के लिए प्लास्टिक सरजरी और दूसी तरह की मेडिकल हेल्प ले ली है तो चलिए ए ऐसे स्टार्स पर जिन्होंने अट्राक्टिव लुक के लिए सरजरी का सहारा लिया जानवी कपूर स्टार किट्स में पहला नाम आता है श्री देवी की बेटी और आक्ट्रिस जानवी कपूर का जिन्होंने फिल्मों में इंट्री के लिए फेस सरजरी का सहारा लिया को और भी ग्लामरस दिखाने के लिए सर्जरी का सहारा लिया है कहते हैं कि आक्ट्रिस ने नोज और लिप्स की सर्जरी करवाई थी रन्बीर कपूर फिल्म स्टार रन्बीर कपूर भी खुद को हैंड्सम बनाए रखने के लिए मेडिकल हेल्प ले चुके हैं कथी तौट पर रन्बीर ने फिल्म अजब प्रेम की गजब कहानी के बाद अपने जड़ते बालों की वज़से हैर ट्रांस्प्लांट का सहारा लिया था करिश्मा कपूर आक्ट्रिस करिश्मा कपूर भी खुद को जवार रखने के लिए सर्जरी का सहारा ले चुकी है करिश्मा कपूर खान वालीवुड आक्ट्रिस करिश्मा कपूर खान ने भी अपने लिप्स और चिक बोंस पर नाइफ चलवा कर अपना ग्लामरिस लुप पाया है हेमा मालीनी की बेटी इशा देवल भले ही अब फिल्मों में आक्टिव ना हो लेकिन खूबसूरत लुक पाने के लिए उन्होंनी भी अपनी लिप्स की सर्जरी करवाई थी लेकिन इससे उन्हें कोई ज़्यादा फाइदा नहीं हुआ सल्मान खान मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आक्टर ने फिल्म तेरे नाम के बाद अपने जड़ते बालों की वज़ा से हैर ट्रांस्प्लांट करवाई था कहते हैं कि फिल्म स्टार शाहिद कपूर भी अपनी नोच सर्जरी करवा चुके हैं इससे पहले वो कुछ ऐसे लगते थे आईश्वारा राय बच्छन बॉलिवुड की सबसे खूपसूरत आप्ट्रेस अईश्वारा राय पहले से ही इतनी खूपसूरत है लेकिन सर्जरी की दोड में वो भी शामिल हो गई है इनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने कॉस्मेटिक सर्जरी के जरिये अपने गालों का लुक चेंज कराया है बॉलिवुड स्टार सेफ अलिखान ने खुद को जवान दिखने की कोशिश के लिए बुटॉक्स का सहारा लिया था वेल ऐसी सर्जरी करने के बाद कई स्टार्स ग्लामरेस भी धिक है तो किसी का चेहरा भी खराब हो गया लेकिन भी टाउन स्टार्स आज कल ये बड़ा रिस्क जरूर लेते हैं तो चलिए इस पर आपको क्या लगता है ये आप हमें जरुर बताईए नीचे कामेंट्स कीजिए और बॉलिवड नाव को सब्सक्राइब करना ना भूलिए